सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोकप्रिय Jain news channel channel Mahalaxmi की ओर से आज का पावन दिन। जी हाँ, कार्तिक शुक्ल द्वादशी को आज हमारे अठारहवें तीर्थंकर का ज्ञान कल्याण दिवस है। आप सभी को सादर jaijinendra और करते हैं आज की शुरुआत इन विहारों के साथ। जगह जगह इस समय विहार चल रहे हैं। चतुर्मास निष्ठापन के बाद बस यही इससे शुरुआत है। ये तो आप देख रहे हैं, जब जहाँ पर संतों की लोकप्रियता होती है तो कहते हैं श्रावकों की बाढ़ आ जाती है, आप कहें बाहर आ जाती है। बस इस तरह के दृश्य होते हैं। चाहे बड़ौदा से भी दिखाएंगे, दिल्ली के भी दिखाएंगे और ये जयपुर के भी देख रहे हैं। बहुत गजब के दर्शन होते हैं। पर जब हाईवे पर जाते हैं ना सामान्यतः, तो हमारे दो संत और दो श्रावक भी मिलते हैं। और अभी संतों के सम्मान करवाए थे ना, पच्चीस संतों का Channel Mahalaxmi ने, आपने देखा तो जूम के बाद जब उसमें आचार्य गुप्ती नंदी जी के शब्दों में कहें तो उन्होंने कहा था, जब संत विहार करते हैं तो वाहनों से उड़ा दिए जाते हैं। ये शब्द बिल्कुल थे उनके कि हम जब विहार करते हैं वाहनों से उड़ा दिए जाते हैं। पर अब ऐसा नहीं होना चाहिए, बस इसी की एक शुरुआत होनी चाहिए। यह श्रावकों का प्रथम कर्तव्य है, जब संतों का विहार हो तो पूरी तरह सजग हो। यह जिम्मेदारी चल तीर्थों के प्रति हमारी सबसे परम कर्तव्य है, आहार विहार निहार के अंदर। और अब इस पर विराम के लिए हमारे सीए अंकुर जैन जी भैया ना, उन्होंने बहुत कोशिश की है, उसकी सफलता के कारण बहुत बहुत शुभकामनाएं उनको। पर हाँ, यही तो देखना है। बात करें राज्यों से पहले, कर्नाटक, महाराष्ट्र और केरला, ये तीन ही राज्यों में बाकायदा कानून बन गया है। ये विधिवत सब पुलिस को बता दी गई जानकारी आपको भी होनी चाहिए। ये बहुत वैसे सेंसिटिव क्षेत्र होते हैं, सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र, राजस्थान में थोड़ी बेल्ट, ये जो वेस्टर्न बेल्ट है ना, यहाँ पर जानबूझकर एक्सीडेंट किए जाते हैं, ऐसे सामने आया है। नाम नहीं ले रहे किसके, वो मंडल फंडल संडल मंडल जो भी होते हैं, शनॉफ वनॉफ जो भी होते हैं, उनके कारण भी ऐसा होता है। लेटर देख रहे हैं आप, आपसे विनम्र अनुरोध, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, केरल सेंसिटिव क्षेत्र है, यहां पर जब भी विहार कराते हैं संतों का तो निकट के थाने में पूर्व सूचना दीजिए कि हमें सुरक्षा चाहिए विहार के लिए। जब तक आप सुरक्षा के लिए मांग नहीं करेंगे नहीं मिल पाएगी, और मांग करने पर जरूर मिल जाएगी। परम कर्तव्य है। और इन पत्रों के साथ अपने अपने राज्य में भी, चाहे राजस्थान हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे दिल्ली हो, यूपी हो, हरियाणा हो, पंजाब हो, गुजरात, झारखंड हो, बिहार हो, उड़ीसा हो, कोई भी राज्य हो, वहां भी अपने अपनी जगह पर, क्षेत्र पर वहां के अधिकारियों को पत्र दीजिए, राज्य सरकारों को। इस तरह तीन राज्य सरकारें कर चुकी हैं, ऐसा आप भी करिए कि दिगंबर संतों, श्वेतांबर संतों, कोई भी संत जा रहे हो, विहार कर रहे हो, उनकी समुचित सुरक्षा करवाना यह सरकार की जिम्मेदारी होनी चाहिए। अब में से आप में कई सवाल उठा सकते हैं, अरे हमारे तो अहिंसा प्रिय हैं, वह तो सिंह के रूप में चलते हैं। अब उन्हें सुरक्षा की जरूरत क्या पड़ती है, बहुत बड़ा एग्जाम्पल देते हैं। हमारी बात क्यों मानेंगे आप, पर मुनि पुंगव श्री सुधा सागर जी तो मानेंगे ना। एक बार जरा उनसे सुन लेते हैं क्यों हमारी जिम्मेदारी है और क्यों हमारी यह नितांत आवश्यकता है। सुनिए मुनि पुंगव श्री सुधा सागर जी से।
सरकार ने कहा जब भी दिगंबर जैन साधु विहार करेगा, जैन साधु, उसके लिए एक गांव से दूसरे के लिए पुलिस साथ जाएगी। और सभी प्रांत वाले श्रावकों से मेरा कहना है, अपने अपने प्रांतों में जाकर इस स्वीकृति लें। कानून है, अपन उसको फॉलो नहीं कर पा रहे। यदि आप प्रचार का प्रयास करेंगे तो आपको बराबर ही मिलेगा। जैनियों को पुलिस की क्या जरूरत है, वे तो अहिंसक है। महाराज को पुलिस की क्या जरूरत है, वो तो अहिंसक है। तो इनके लिए एक अंधे का उदाहरण बहुत अच्छा है। एक अंधा जा रहा था लालटेन लेकर के, किसी ने कहा सूरदास जी आपको तो बिल्कुल दिखते ही नहीं, लालटेन क्यों लेके जा रहे हो? बोले मैं अपने लिए नहीं दे रहा हूं, सामने वाला मेरे से न टकरा जाए इसलिए उसको दिखा रहा हूं।
आज शुक्रवार भी समाप्त हो गया, बस दूरी अब 36 घंटे की रह गई है, यानी रविवार सुबह 8:30 बजे हम सबको आसपास दूर दराज से पहुंचना है। लाल मंदिर के सामने lal qila मैदान में तैयारी चल रही है जोर शोर से। वहां पर संतों का जो विहार है इस तरफ होता जा रहा है, कोई 10 किलोमीटर दूर है, कोई 12 किलोमीटर दूर है, कोई 8 किलोमीटर है, बस इस तरह दूरी दूरी चारों तरफ से लाल किले मैदान पर पहुंचने। कुछ कल पहुंचेंगे और संभवतः आचार्य श्री सुनील सागर संघ जो है राजपुर रोड से परसों सुबह आएगा। जानकारियाँ मिलती जा रही हैं सब। आचार्य पुष्पदंत सागर जी, आचार्य श्रुत सागर जी, आचार्य श्री विशुद्ध सागर जी पहुंच गए हैं, उनकी भी जानकारी देंगे अभी। और आचार्य श्री प्रज्ञा सागर जी, यह किशन नगर से कारवां पहुंचे। लाल किले के अंदर कहते हैं उस प्राचीर से जब प्रधानमंत्री हमारी स्वतंत्र दिवस का ध्वजा फहराते हैं, उसी मैदान में लगातार यह कार्यक्रम होगा। 2550वें निर्वाण महोत्सव का सेकंड पार्ट, पहला आपने 13 नवंबर किया और अब तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस को दूसरा होगा। तैयार रहिएगा, Sunday special Sunday super Sunday करना है। ahinsa rath दक्षिण में प्रभावना करते हुए जैन नहीं जैनेतरों के बीच में खासतौर कस्बे कस्बे गांव गांव से गुजरता हुआ, और यह प्रतिष्ठित MAHAVIR स्वामी की एक ऐसी दिव्य प्रतिमा है जिसको देखते ही गदगद हो जाते हैं, मन मस्तिष्क आनंदित है। लाल किले पहुंच रहा है रथ, प्रशांत विहार राजपुर रोडते हुए यह भी कल पहुंच जाएगा। और हाँ, इसका भी साथ में 2550 कलशों से महामस्ताकाभिषेक होगा। आचार्य श्री सुनील सागर द्वारा शुरुआत की गई थी। सबसे पहले रथ प्रवर्तन शुरुआत आचार्य श्री सुनील सागर ने की थी, जयपुर से हुई थी। 30 अक्टूबर 2022 को राज्यपाल जी ने इसकी शुरुआत की थी और फिर प्रवर्तन शुरू हुआ था इसी वर्ष की पहली अंग्रेजी तारीख से 1 जनवरी 2023 को। अब दिल्ली में है, दिल्ली से आगे रथ प्रवर्तन होगा। इसकी शुरुआत भी इसी लाल किले मैदान से 120 संतों के सानिध्य में होगी। है ना अच्छी बात? खास खास बातें कोशिश करिए, धोती दुपट्टे में आए तो कहते हैं बहती गंगा में आप भी भाग्य आजमाएं।
कलश महामस्ताकाभिषेक का सौभाग्य पाए। यह कलश कहते हैं अपने कर्मों की निर्जरा का सबसे बड़ा साधन बन जाता है। गजब गजब गजब। मध्य प्रदेश में तो बहुत देखे हैं ऐसे दृश्य, राजस्थान से भी देखे हैं, पर दिल्ली का नज़ारा अपने आसपास बहुत बड़ौत से पूरा बड़ौत दिल्ली आ गया, ऐसा गजब ढा गया। आज पहुंचे किशन नगर, आचार्य श्री विष्णु सागर जी का 26 पिच्छी का संघ, वहीं पर आचार्य श्री पुष्पदंत सागर जी भी थे। और भी यह दृश्य देख रहे हैं, जब दिल्ली को आते हैं, बड़ौत की नगरी यूपी आते आते यह दृश्य देखकर मन प्रफुल्लित हो जाता है। भक्तों में भी भक्ति कितनी अच्छी होती है। बस इसी तरह के कार्य जब विहार हो संतों के ऐसे हो तो कहते हैं फिर कहने ही क्या, सोने पर सुहागा हो जाता है, दिल बाग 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 हो उठता है, कहते हैं गार्डन गार्डन हो जाता है। ऐसे दृश्य देखते हैं और इसमें आप भी सहभागी बनिए, लगे जैसे इसमें आपका भी सहयोग है। आज सुबह के चित्र सीपी ब्लॉक पीतमपुरा से, जहाँ आचार्य श्री सुनील सागर सत्संग के सानिध्य में यहाँ पर शिलान्यास हुआ। और उस समय, और आज का दिन मालूम है आपको, आज हमारे अट्ठारहवें तीर्थंकर, सोलहवें, सत्रहवें, अठारहवें सभी का हस्तिनापुर के अंदर गर्भ जन्म तप ज्ञान, और आज हमारे यानी आखिरी कल्याण का दिन है। वहाँ जो अट्ठारहवें तीर्थंकर आर्यनाथ जी का ज्ञान कल्याण दिवस है। सोलह वर्ष के कठोर तपता सहतु वन में आमरस के नीचे अपराह्न काल में आज के दिन केवल ज्ञान की प्राप्ति होती है। सोलह तीस गणधर, बावन किलोमीटर विस्तृत समोशरण और बीस हजार नौ सौ चौरासी वर्ष का केवली काल, ऐसे दिन है। और आज खास बात थी, इस देख रहे हैं दृश्य आप ये, यहाँ पर आचार्य सुनील सागर जी बासठवां दीक्षा दिवस तपस्वी सम्राट गुरुवर के गुरुवर achrey sanmati sagar जी का बड़े सादगी से, पता भी नहीं चला जैसे कोई आप बैंड बाजे शोर शोर सब कुछ लगता है, ऐसे साध्य से बनाया गया और उनके बारे में गुणगान हुआ, विनयांजलि हुई। पर खास आई ने आपने देखा है वट वृक्ष के नीचे कभी छोटे पौधे बढ़ नहीं पाते हैं, रह जाते हैं। कहा है कि बड़ों के नीचे रहते हो तो छोटे कभी भी उठ नहीं पाते, यह है ना, पर यह इसको झूठा कर देते हैं। जब आचार्य श्री कहते हैं, इन्होंने बताया कि आचार्य श्री समय ऐसे वटवृक्ष थे कि अपनी टहनियों को धरा से छू लेते हैं और वही वटवृक्ष बन जाते हैं। और वही संघ के दृश्य आप यहाँ देख रहे हैं, उसी वटवृक्ष की टहनियाँ हैं। और ये सब है आदि सागर अंकलीकर जी की परंपरा से MAHAVIR कीर्ति आचार्य श्री, अट्ठारह भाषाओं के ज्ञाता, फिर वात्सल्य के धनी आचार्य श्री विमल सागर जी, और फिर achrey sanmati sagar के बाद उनका गुणगान करते आचार्य कल सुबह राजपुर रोड पहुंच रहे हैं और राजपुर रोड से परसों सुबह संभवतः लाल मंदिर के में पहुंचेंगे और वहीं से फिर lal qila आएंगे। और फिर आएंगे कहाँ, वे हम कल बताएंगे कि कहाँ कहाँ लोग वहाँ पर संतों के साथ जाएंगे। ये कल के लिए। फिर मिलेंगे आपसे सुबह आठ शाम आठ ठाट बाट। अरनाथ भगवान जी के ज्ञान कल्याण की जय और सभी संतों के सादर चरणों में वंदन नमन करते हुए आप सभी को भी सादर jaijinendra.